नमस्कार, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप? आज का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज हम 18वें अध्याय के 73वें और 74वें श्लोक की तरफ बढ़ेंगे और 72वें श्लोक में भगवान ने जब ये पूछा था अर्जुन जी से कि क्या तेरा मोह, अज्ञान जनित मोह नष्ट हो गया, कच्चित ज्ञान सम्मोह प्रणष्टस्ते धनंजय। तो अर्जुन क्या कहते हैं वो जानने से पहले हम ध्यान श्लोक की तरफ बढ़ जाते हैं। पार्थाय प्रतिबोधितां भगवता नारायणेन स्वयं व्यासेन ग्रथितां पुराण मुनिना मध्ये महाभारतम् अद्वैतामृतवर्षिणीं भगवतीं अष्टादशाध्यायिनीम् अम्ब त्वामनु संदधामि भगवद् गीते भवद्वेषिणी। Gita माता की जय जयकार करने के साथ साथ ऐसा लग रहा है विदाई का समय आ रहा हो, आ रहा हो, क्योंकि Gita माता के पूरे 700 श्लोकों में से 6 श्लोक हमारे शेष रहे हैं। और आज का जो श्लोक है वो बहुत महत्वपूर्ण इस दृष्टि से है कि पूरा जो Gita ज्ञान यज्ञ हुआ, दिव्य संवाद हुआ, दिव्य गान हुआ, ShriKrishna भगवान ने अर्जुन की अलग-अलग शंकाओं का समाधान किया। उसके बाद क्या स्थिति हुई अर्जुन के मन की, 73वें श्लोक में वो बता रहे हैं। अर्जुन उवाच नष्टो मोहः स्मृतिर्लब्धा त्वत्प्रसादान्मयाच्युत स्थितोऽस्मि गत संदेहः करिष्ये वचनं तव। एक श्लोक में प्रश्न किया था पहले श्लोक में, और फिर उसके बाद कृष्ण भगवान मुखरित रहे 72वें श्लोक तक। 73वें श्लोक में अर्जुन ने पुनः जब सीधे सीधे उनसे प्रश्न किया कि क्या तेरा अज्ञान जनित मोह नष्ट हो गया है, तो उन्होंने जो बात कही है वो उत्साह को बढ़ाने वाली भी है, आनंद को बढ़ाने वाली भी है, आस्था का संचार करने वाली है। अर्जुन जो है उनका मोह नाश हो गया है, उनको स्मृति पुनः प्राप्त हो गई है, संशय रहित होकर भगवद आज्ञा का पालन करने के लिए वो तत्पर हैं, ऐसा वो इस श्लोक में कह रहे हैं। नष्टो मोह स्मृतिर्लब्धा तत्प्रसादान्मयाच्युत स्थितोस्मि गत संदेहः करिष्ये वचनम तव। हे अच्युत, आपकी कृपा है और मैंने स्मृति प्राप्त कर ली है, अब मैं संशय रहित होकर स्थित हूं, अतः आपकी आज्ञा का पालन करूंगा। तो इसमें जो दो तीन बातें हैं वो हमारे अपने जीवन में कई स्थानों पर लागू हो, इस दृष्टि से उनको दोहरा लेते हैं। एक तो जो मोह है वो जैसा जो ठीक ठीक है वैसा हमें देखने नहीं देता है। जैसे आंखों में कोई ऑपरेशन कराने के बाद में स्पष्टता से दिखाई देने लग जाए यदि कोई रोग रहा हो तो, उसी प्रकार से जो दृष्टि भीतर की है, अंतर्दृष्टि जो है, उस पर कोई पर्दा पड़ जाए और जैसा सत्य दिखना चाहिए वो न देख पाए, उस स्थिति से पार आ गए। और क्या हुआ, मोह नष्ट होने के साथ साथ स्मृति प्राप्त कर ली। अब ये कौन सी स्मृति है जिसकी बात भगवान के सम्मुख अर्जुन कर रहे हैं? वो यदि हमने Gita का श्रवण किया है तो हमें ऐसा स्मरण आता है कि ये उस स्मृति की बात कर रहे हैं जो आत्म रूप में स्थित होने तक ले जाती है। ये उस स्मृति की बात कर रहे हैं जो संपूर्ण रूप से भगवद अर्पण होने की पात्रता को बढ़ाने वाली है। ये उस स्मृति की बात कर रहे हैं जो सर्वत्र ब्रह्म भाव रखते हुए ShriKrishna की सन्निधि का अनुभव करने में सहायक होने वाली स्मृति है। ये वो स्मृति है जो अजर अमर अजन्मा और अखंड चेतना सबके अंतर्यामी साक्षी के रूप में जो स्थित है, उसके बोध से परिपूर्ण कराने वाली, उस प्रसाद को दिलाने वाली स्मृति है। और जब वो स्मृति आ जाती है जिसके बाद में दूसरा कोई रहता नहीं है, एक ही एक है, एक ही एक है, उस एकत्व का दर्शन करने में सहायता करने वाली, उस एकत्व का दर्शन कराने वाली जो स्मृति है वो प्राप्त कर ली। और उसके साथ साथ अपने कर्तव्य के बोध के पालन अपने कर्तव्य का करने में किसी प्रकार का घर्षण नहीं रहता, कोई रुकावट नहीं रहती है। तीर की तरह से जाने वाली स्थिति तब आती है जब संशय रहित हो जाते हैं, कोई संशय नहीं रहता है कि मैं ये करूं या ना करूं, ऐसे करूं या वैसे करूं, क्या करना है, कैसे करना है, इसके बारे में पूरी स्पष्टता अर्जुन प्राप्त कर चुके हैं। और फिर ये भी पूछ रहे हैं कि अब मैं आपकी आज्ञा का पालन करूंगा, करिष्ये वचनम तव, आप जो कहेंगे मैं वैसा करूंगा।
ये सब प्रसंग जहां से श्रीमद् भगवद Gita प्रारंभ हुई है, शोक से ग्रस्त अर्जुन की मनस्थिति को अशुद्ध माना जाए तो अब वो शुद्धि को प्राप्त कर गए हैं। यहाँ पर संशय रहित अर्जुन हमको मिल रहे हैं और उनके दर्शन हमारे साथ साथ संजय भी कर रहे हैं, जो इस पूरे प्रसंग को धृतराष्ट्र जी को सुना रहे हैं। तो मुझे ऐसा मन होता है कि इस श्लोक को यहाँ पर अर्जुन घोषित कर रहे हैं अपने भीतर स्मृति के प्राप्त हो जाने के आनंद की बात को, उसको दोहराते हुए हम चौहत्तरवें श्लोक की तरफ बढ़ेंगे। अर्जुन उवाच नष्टो मोहः स्मृतिर्लब्ध्वा, नष्टो मोह स्मृतिर्लब्धा तत्प्रसादान्मयाच्युत स्थितोऽस्मि गत संदेहः करिष्ये वचनं तव। ये मैं बीच में रुक इसलिए गया क्योंकि प्रारंभ में मैं इस श्लोक को हमेशा गलत बोलता रहा हूँ। स्मृतिर्लब्ध्वा, लब्ध्वा बोलता था मैं, जबकि है ठीक ठीक लब्धा, नष्टो मोहः स्मृतिर्लब्धा तत्प्रसादान मयाच्युत। तो मुझे मेरी गलती पकड़ में आ गई। तो आगे का जो श्लोक है उसमें संजय भी हमारे साथ इस पूरे संवाद का श्रवण भी कर रहे हैं, वो साक्षी भी हैं। तो उन्होंने इसकी महिमा के बारे में क्या कहा है, आइए सुनते हैं संजय जी से। संजय उवाच इत्यहं वासुदेवस्य पार्थस्य च महात्मनः संवादमिव श्रोषत्मद् अद्भुतं रोमहर्षणम्। संजय जो कह रहे हैं वो कहते हैं इस संवाद की महिमा के बारे में कि हे राजन, इस प्रकार मैंने श्री वासुदेव और महात्मा अर्जुन के इस अद्भुत रहस्य युक्त रोमांचकारक संवाद को सुना। तो यहां उन्होंने इत्यम वासुदेव पार्थस्य महात्मनः, वासुदेव और वासुदेव से पार्थस्य, उनको महात्मा क्यों कहा, मैं ऐसा सोच रहा था। तो संभवतः इसलिए क्योंकि वो सत्य निष्ठा को लेकर आगे बढ़ना चाहते हैं, अपने आत्म सत्य के बारे में अस्पष्ट होने पर अंधेरे में तीर चलाते हुए से युद्ध करने की स्थिति को अर्जुन स्वीकार नहीं कर रहे हैं। वो अपनी समग्रता को रखकर आगे बढ़ना चाहते हैं। तो उन्होंने अपने संशय का निवारण करवाए बिना आ, बिना पूरी श्रद्धा के युद्ध करने तक अपने पूरे कौशल को व्यक्त न करने की जो संभावना है उसको दूर कर दिया। वो महात्मा है क्योंकि उनमें करुणा भी है और वो उन सारे संवेदनात्मक ज्ञान के प्रसंगों के बारे में इस संवाद के माध्यम से स्पष्टता प्राप्त करके संशय रहित हो गए हैं। तो और भी कई कारण है, अर्जुन तो महात्मा है, उनके महात्मा होने के पीछे क्या-क्या बातें हैं उसके बारे में आप भी चिंतन करेंगे। पर मुख्य बात यह है कि ये जो सारा संवाद सुना है तो उनके रोम रोम में जैसे पुलकित भाव से ऐसा हो जाता है, मेरा तो रुआ रुआ खड़ा हो गया, वो कहते हैं, उस प्रकार का एक विशेष अनुभव अनुभूति संजय को ये संवाद सुनते हुए हुई है। तो संजय के प्रति भी अपनी श्रद्धा युक्त प्रणाम, धृतराष्ट्र जी के का भी विशेष कृतज्ञता के साथ स्मरण, क्योंकि वो कह रहे हैं इसलिए विशेष दृष्टि प्रदान की गई संजय को, और संजय के माध्यम से भी ये जो संवाद है वो हम तक पहुंचा है। तो पुनः पुनः यत्र योगेश्वर कृष्ण यत्र पार्थो धनुर्धर तत्र श्री विजयो भूतिर्ध्रुवा नीतिर्मतिर्मम। तो कल पिचहत्तरवें श्लोक और छिहत्तरवें श्लोक की तरफ जाएंगे। दो अंक और हमारी इस श्रृंखला के रहते हैं। आपका जो बहुत बहुत साथ रहा है उसके लिए हृदय से आभार व्यक्त करते हुए सबके मंगल सबके कल्याण की प्रार्थना। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। जय श्री कृष्णा।
श्रीगीताचार्यं भजाम्यहम्। श्रीगीताचार्यं भजाम्यहम्।